जब भारवी ने अपना पापा से माफ़ी मांगा और पापा से पूछा है कि पापा मैं बहुत गलती किया, मुझको आप पनिशमेंट दे दो। जो गलत एक बेटा नहीं कर सकते वो गलत नहीं मैं किया, तो मुझको एक पनिशमेंट दे दो, ये कहा। तो उनको पापा ने कहा है कि ठीक है, ये काम करो, तुम जाके तुम्हारा ससुराल में जाओ। उस समय उस ज़माने में जल्दी शादी होते थे, तो भारवी ने, भारवी को नहीं लगा, भारवी को लगा कि अरे ये क्या पनिशमेंट है, ससुराल जाना तो अच्छा बात है। उनको पापा बोला है कि आप छः महीने ससुराल में घर में जाके आ जाओ, यही तुम्हारा पनिशमेंट है। भारवी को नहीं लगा है कि ये क्या बात है, बहुत अच्छा बात है, ससुराल के घर में जाएंगे तो सब कुछ अच्छा मिलेंगे, एक अच्छा सम्मान मिलेंगे, एक अतिथि जैसा देखेंगे। तो भारवी ने अपना ससुराल का घर में गया था, तो ससुराल वाले ससुर जी और सास सब बहुत खुश हो गया, हमारा दामाद आए हैं। तो सब लोग एक महीना तक अच्छा स्वीट्स खिलाया, आलू परोठा बनाया, तरह तरह का सब्जी बनाया, वेजिटेबल बिरयानी बनाया, बहुत सारा चीज़ बनाया है। तो बहुत खुश हो गया। एक महीने के बाद फिर दामाद से पूछा है कि आप कब जाएंगे? फिर भारवी बोला कि मैं अभी फिर रहूँगा। फिर वो लोग और खुश हो गया, ठीक है, और एक अच्छा बात है, हमारा दामाद एक महीना रहा और रहेंगे। फिर और एक महीने तक भी अच्छा देखभाल किया, लेकिन इस बार क्या है कि थोड़ा स्वीट्स कम किया है, थोड़ा स्पेशल डिश डिश है वो थोड़ा कम किया है। और एक महीने के बाद फिर पूछा आप कब जाओगे? तीसरा महीने में फिर भारवी बोला है कि मैं और रहूँगा। तो तीसरा महीने फिर उनको ससुराल वाले बोला है कि आप ये काम करो, ठीक है, आप घर में रह रहे हैं, थोड़ा खेती का काम थोड़ा देखते रहिए। बोला। तीसरा महीने में फिर उन्होंने खेती का काम किया। फिर चौदह महीने आए तो फिर उन्होंने बोला कि थोड़ा घर का काम भी करते रहो। घर का काम भी किया है। जब पाँचवा महीना आया तब घर में खाना बनाने के लिए कहा है तो खाना बनाया, कपड़ा धोया और बहुत परेशान हो गया उन्होंने। उनका पहले तीन महीने तो बहुत अच्छा रहा, लेकिन अगले तीन महीनों का जीवन तो बहुत ख़राब हो गया। भारवी को पता है कि मैं मैं जो गलत किया हूँ उसका जो पनिशमेंट मैं ले रहा हूँ, इसलिए वो चुपचाप रहा, साक्षी के साथ रहा। जब उनका समय छः महीने का समय हो गया, उस समय जब उनका घर में पापा के पास गया, तब उनको पता चला ये अपमान क्या हो सकते हैं। तो my dear masters, the emotional balance is very important. आप देखा है इस स्टोरी में दुर्योधन कैसे अपना इमोशनल को कंट्रोल में नहीं रख पाया और एक बुद्धा कैसे रहा और एक महात्मा गांधी कैसे रहा। यही हमारा ब्रह्मर्षि पत्री जी का संदेश है कि don't get carried away with the emotion. Thank you very much.